दोस्तों, अगर आपको झट से बहुत कुछ सीखना है तो टीआरएस क्लिप्स हिंदी के चैनल पे आपका स्वागत है। आ, मैं आपसे दो चीजें पूछना चाहूंगा। पहली चीज, क्या आज भी एस्टेरॉइड्स का डेंजर है मानव जाति के लिए?
बिल्कुल है,
है डेंजर, और स्पेस एजेंसी सोचती है इन चीजों के बारे में, कुछ करती नहीं,
सोचती है। अभी अभी हम उस स्थिति में नहीं है कि कुछ कर पाए, लेकिन प्लानिंग हो रहा है।
पर डेंजर है कि स्पेस में से एस्टेरॉइड निकल सकता है और फिर से सर्वनाश हो सकता है।
हाँ बिल्कुल।
दूसरी चीज़ ये पूछना चाहूँगा कि जब एक एस्टेरॉइडल इम्पैक्ट होता है तो आ, आप एक पिक्चर ड्रॉ कर दो। मान लो आप भारत में हो पर एस्टेरॉइडल इम्पैक्ट अमेरिका में हुआ।
हम्म,
चलो केस ए केस भी ले लो। केस ए अगर आप अमेरिका में हो और आपके सौ किलोमीटर दूर एस्टेरॉइडल इम्पैक्ट हुआ तो आप क्या देखोगे, वर्सेस अगर आप भारत में हो तो आप क्या महसूस करोगे?
इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। अगर एस्टेरॉयड का इम्पैक्ट होता है तो सबसे पहले आपको एस्टेरॉयड आते हुए दिखेगा, लेकिन आपके पास समय नहीं रहेगा कुछ भी करने के लिए। ओके, वो एक बड़ा सा स्टार जैसे दिखेगा और वो धीरे धीरे बड़ा होगा and within a few hours उसका इम्पैक्ट होगा। इम्पैक्ट कैसे होगा? अगर आप अपना पृथ्वी का एटमॉस्फेयर देखेंगे, वो कुछ सौ किलोमीटर ऊपर है अबव the surface, जो मेन एटमॉस्फेयर है वो, उसका और भी एटमॉस्फेयर है लेकिन वो बहुत पतला है। सो वंस ये एस्टेरॉयड आता है एटमॉस्फेयर के अंदर, दो तीन सेकंड के अंदर वो हिट कर देगा on the surface of the earth. जो इतना इतना स्पीड से आ रहा है एस्टेरॉयड और उसका एटमॉस्फेयर से जो रिएक्शन होगा उसके कारण बहुत ही ज़्यादा हीट उत्पन्न होगा, ये पूरा जलेगा और डिपेंडिंग ऑन the size या तो वो हवा में ही एक्सप्लोड हो जाएगा या फिर अगर वो बहुत बड़ा है तो उसका इम्पैक्ट पृथ्वी के ऊपर होगा ऑन the surface. उसके बाद क्या होगा कि उसका जो let's say दस किलोमीटर का एस्टेरॉयड है उसका डायमीटर, तो उसका इम्पैक्ट होना ही है ग्राउंड के ऊपर। उसके बाद क्या होगा कि जो जहां पर उसका इम्पैक्ट होता है वहां पर मैग्मा निकल के आएगा, क्योंकि वो इम्पैक्ट बहुत अंदर जाएगा अर्थ के,
मतलब जिस तरह से वॉल्केनो से लावा निकलता है,
वोल्केनो जैसा ही पूरा जो सरफेस है पृथ्वी का वो वेपराइज हो जाएगा।
वेपराइज हो जाएगा।
वेपराइज इतना बड़ा, इतना ज्यादा हीट आएगा इसमें से, means thousands maybe millions of degrees Celsius.
मतलब मतलब अगर आपने किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा गर्म किया तो वो लिक्विड नहीं, डायरेक्टली गैस बन जाएगा।
हाँ, फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास आइस है, उसको थोड़ा सा गर्म करेंगे तो पानी बनेगा वो, लेकिन बहुत गर्म करेंगे तो सीधा सीधा वो वेपर बन जाएगा,
और आप कह रहे हो कि एस्टेरॉइड की वजह से पत्थर भी वेपर बन जाता है।
पत्थर भी वेपर बन जाएंगे। और फिर क्या होगा, ये ये पूरा वेपर एटमॉस्फेयर में जाएगा, फिर वापस पिघलेगा वो, एंड then पूरा लावा का रेन होगा। जो जैसे बारिश होती है वैसे लावा की बारिश होगी।
ला, लावा क्या होता है समझा दो,
लावा मतलब पिघला हुआ पत्थर, वोल्केनो से जो निकलता है वो।
जिसका टेम्परेचर क्या है?
Hundreds of degree centigrade, बहुत ज़्यादा।
मतलब बहुत ज्यादा गर्म।
फिर एक्सप्लोजन होगा, लाइक न्यूक्लियर एक्सप्लोजन,
अगर एक लावा की बूंद आपके हाथ पर गिरी तो क्या होगा?
जाएगी अंदर से थ्रू।
थ्रू दूसरे साइड से निकलेगा।
हाँ,
ओके, बुलेट की तरह।
bullet depending on the temperature, अगर रेड बहुत ही गर्म लावा है तो पूरा जाएगा थ्रू।
ओके, आपकी मौत कैसे होगी इस स्थिति में?
मौत तो आपको समझेगा भी नहीं। सबसे पहले क्या होगा कि एक्सप्लोजन होगा, boom, like a nuclear explosion. उससे जो हवा का जो स्पीड रहेगा, it will be supersonic wind, मतलब thousands of kilometres per second, not per second, per hour, thousands of kilometres per hour. मतलब जो आपका जो ब्लास्ट वेव आएगा, इट विल हैपन, आपके पास आएगा बिफोर साउंड आया, so it will be faster than the sound, supersonic.
हम्म, मतलब कुछ हो जाएगा आपको, आपकी मौत हो जाएगी और उसके बाद साउंड निकलेगा।
हाँ, उसके बाद साउंड निकलेगा, मतलब आपको पता भी नहीं चलेगा कि चलेगा कि क्या हुआ
इट्स लाइक भगवान चाहते हैं कि चलो चलो इन लोगों को तुरंत से मार दो।
तुरंत। अगर ये पानी के ऊपर होता है तो सुपर सुनामी होंगे, सुपरसोनिक सुनामीज, किलोमीटर दो तीन किलोमीटर ऊंचे सुनामी होंगे और उनका स्पीड होगा greater than the speed of sound. और ये सुनामी ये पूरे प्लेनेट के अराउंड जाएगा, चा, चार पांच बार जाएगा, faster than speed of sound.
Faster than speed of sound tsunami.
Yes, mega tsunamis.
शायद शायद एक दिन में पूरे अर्थ को।
आई थिंक कुछ कुछ घंटों में ही चला जाएगा और तीन चार बार एटलीस्ट जाएगा अराउंड द प्लेनेट.
ओके, और ये असल में हुआ है
ये हुआ है
धरती के इतिहास में, मानव जाति के इतिहास में भी हुआ है ये।
जी बिल्कुल। मानव जाति के इतिहास में मास एक्सटिंक्शन इवेंट नहीं हुआ है इस प्रकार का। लास्ट जो मेजर ऐसा इंपैक्ट हुआ वो 66 मिलियन ईयर्स पहले हुआ, मतलब 6.6 करोड़ वर्ष पहले, आज से करोड़।
Okay, dinosaurs के टाइम।
That was the डायनासोर्स वाला। हाँ, उसमें भी सारे के सारे डायनासोर्स नहीं मरे, कुछ बच गए, वो आज भी है।
ओके, बहुत अजीब सवाल पूछना चाहूंगा, भगवान क्या सोच रहे थे ये करते हुए?
भगवान भगवान अगर देखिए, मैं तो साइंटिस्ट हूँ, मैं मैं जानता नहीं कि भगवान है कि नहीं। मैं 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 बहुत होपफुल हूँ कि भगवान काश हो, अच्छी बात होगी। अगर भगवान है तो वो क्या सोच रहे हैं? अगर भगवान है, उन्होंने ब्रह्मांड बनाया, उसमें कुछ लॉज डाले और बोला कि जाओ अभी चलने दो। भगवान न्यूट्रल है, इम्पार्शल है, सबको एक ही नज़र से देखते हैं। अगर कुछ होता है तो वही शायद आपका कर्म होगा। <laughs>
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस आपको मिलेंगे ये वाली प्लेलिस्ट में। सब्सक्राइब कीजिए और प्लेलिस्ट देखिए, सीखते रहिए, ग्रो करते रहिए। Happiness through curiosity on the Ranveer show.